स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल साइंस टू technology में। मैं अनुपम विपुल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो कंप्यूटर Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे बहुत ही नया technology के बारे में, यानी कि LPCAMM2। तो आइए समझते हैं। इसका नाम है low power consumption attachment memory module. तो Problem क्या है? तो Problem ये है कि रैम मॉड्यूल जो है, जैसे हम लोग लैपटॉप में लगाते हैं, ये काफ़ी पावर हंग्री होता है और काफ़ी बड़ा भी होता है। और मार्केट जो है शिफ्ट हो गया है। मार्केट अब ऐसा हो गया है कि हम लोग को ऐसा चाहिए जो स्लिम हो, हल्का हो, छोटा हो और इफ़िशिएंट भी हो। यानी कि सिर्फ साइज़ छोटा कर देने से काम नहीं चलेगा, आपको एनर्जी भी कम खाना है ताकि बैटरी लाइफ घंटों में नापा जा सके। अब वो ज़माना नहीं है जहाँ लैपटॉप मतलब सिर्फ एक घंटे या दो घंटे में, आप छः घंटे सात घंटे लोग एक्सपेक्ट करते हैं। तो दुनिया थोड़ा बदल गया है। और रहा बात की रैम जो अभी हम लोग यूज़ कर रहे हैं मार्केट में, यानी कि आप डी डी आर फाइव तक का खरीद सकते हैं सोडियम्स, ये सोडियम का ऑलमोस्ट अपर लिमिट पहुंच गया है। यानी कि ये जो इसमें इंटरफेस बनाया गया था, कनेक्टर्स बनाए गए थे, ये उसका अपर लिमिट है। इससे ज़्यादा स्पीड आप नहीं पुश कर सकते। और डी डी आर फाइव में भी वो पूरा पंख नहीं निकाल पा रहा है क्योंकि उसका लिमिट पहले से ही हिट कर जा रहा है। तो ये एक सीरियस समस्या बन गया है। यानी कि अब हम लोग को ऑलमोस्ट क्लियर है कि डी डी आर सिक्स में से बहुत ज़बरदस्ती करना पड़ेगा तो भी शायद ही हो। और ये समझिए डी डी आर फाइव आज हमारे पास आ रहा है तो यानी डी डी आर सिक्स पे काम चल रहा है, वो हमेशा ऐसे ही एक जनरेशन आगे चला जाता है। तो ये समझिए। अब रहा बात की सोल्यूशन क्या किया गया, बहुत सारे कंपनी खासतौर पे एप्पल, वो सीधे सोल्डर करने लग गई रैम को। तो ये सोल्यूशन है एक तौर से और फ़ायदा मिलता है, ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ नुकसान ही है। इसमें आप काफ़ी लो पावर, अ, मेमोरी चिप इस्तेमाल कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा काम करेगा, ये सब बढ़िया बात है। लेकिन इसमें दोनों का घाटा होता है, यानी कि कस्टमर्स का भी बैंड बचता है और प्रोड्यूसर्स का भी बैंड बचता है। कस्टमर्स का बैंड इसलिए बचता है कि कई बार हम लोग का मतलब लैपटॉप में एक इकोसिस्टम है जो इस तरह से आए हैं कि आदत सबको ये रहता है कि सब अभी लैपटॉप ले लो, अगर रैम से मन नहीं भरता है रैम अपग्रेड कर देना। बहुत लोग दिमाग में सोचते नहीं क्योंकि ये चलते आ रहा है पिछले 20 साल से, तो दिमाग में जाता नहीं, सोचते नहीं आप उसके बारे में। आप लैपटॉप खरीद लिए, यूज़ किए, कुछ, कुछ साल भी क्या, मतलब डेढ़ साल में आपको लगा यार थोड़ा रैम बढ़ा लेना चाहिए, आजकल तो क्रोम ही इतना रैम खाता है कि बहुत रैम चाहिए, ठीक है आप रैम बढ़ा, अच्छा ये तो सोल्डर है, हम इसको कुछ कर ही नहीं सकते, कस्टमर की बैंड बच गई। दूसरी बात, ये लिमिट कर देता है, यानी कि जिस टाइम आप खरीदते थे एकदम उसी टाइम आपको सबसे मैक्सिमम यूनिट लेना है, बाद में आप कुछ नहीं चेंज कर सकते। तो वो तो एक सीरियस समस्या बन जाता है, यानी कि सिर्फ उसका हाईएस्ट मॉडल आप लीजिए, नहीं तो नहीं कर, और हाईएस्ट मॉडल बहुत महंगा होता है और दाम आप दो हिस्सों में बांट भी नहीं सकते कि भैया पहले मैं मेन सिस्टम ले लेता हूँ, ज़रूरत है, बहुत अच्छी बात है, तब आप अपग्रेड कर लो, नहीं है तो आप अपग्रेड करना, और ख़राब होने पर रिप्लेसमेंट करना, बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। तो वो सारा ऑप्शन खत्म हो जाता है, सोल्डर करते हैं। ये तो होता है कस्टमर्स की बैंड बचती है। कस्टमर के बाद कंपनीज का भी बैंड बच जाता है। बोलेंगे कंपनी का क्यों बैंड बचता है? कंपनी का बैंड बचता है यानी कि प्रोड्यूसर्स का, कि प्रोड्यूसर्स को तुक्का मारना पड़ता है। जैसे कि एप्पल, अ, मतलब एप्पल को अगर आप छोड़ दो तो और कोई कंपनी ऐसा नहीं कर सकती कि आज के टाइम में लाखों का लैपटॉप पे सिर्फ आठ जी बी का रैम दे।
लेकिन एप्पल है तो कर देते हैं, लेकिन अब उससे दिक्कत आता है कि लोग खरीद लिए, खराब एक्सपीरियंस है, वर्ड ऑफ माउथ आएगा भैया एट जी बी वाला मत खरीदना, सब लोग सिक्सटीन जी बी, लेकिन आपने तो एट का मैन्युफैक्चर किया था, आप उसे चेंज नहीं कर सकते। अब क्या दोबारा लैपटॉप को खोल के उसे फिर से सोल्डरिंग मशीन में डाल के डी सोल्डर करके फिर से बदलेंगे, वो होगा ही नहीं। तो ये एक कस्टमर्स को भी, मतलब यानी मैन्युफैक्चरर्स की भी बैंड बजा देता है। उन्हें बनाने से पहले या तो बहुत कम हिस्सा यूनिट्स बनाओ कि आठ जी बी का मैंने सौ पीस बना लिया, सोलह जी बी का सौ पीस बना लिया, थर्टी को सौ बना दिया, जो ज़्यादा जल्दी बिका उसको बस बैकग्राउंड में करता हूँ। लेकिन ये बहुत मुश्किल होता है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट की बैंड बजा देगा ये। तो दिक्कत दोनों साइड को है, मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। फ़ायदा होता है, इसमें कोई डिस्कशन नहीं, ये परफेक्ट है मोबाइल फ़ोन के लिए, लेकिन लैपटॉप का जिस तरह से हम लोग इकोसिस्टम चलते आ रहे हैं, ये उसमें इन्फीरियॉरिटी डाल देता है दोनों साइड में। थोड़ा सा इंप्रूव करता है स्पीड, थोड़ा सा एनर्जी एफिशिएंसी काफ़ी इंप्रूव करता है, लेकिन बाकी चीज़ में ये काफ़ी नुकसान करता है दोनों को। कस्टमर्स की भी बैंड बच जाती है और प्रोड्यूसर्स की भी। और इसे वही बोल रहे हैं कि स्क्यूड लॉक्ड हो जाता है, यानी कि आप जितने प्रोडक्ट्स स्क्यू बनाते हैं वो लॉक्ड हो जाता है। और इसका मीन वही आप देख लीजिए कि अगर आप डेस्कटॉप में देखते हो तो सिस्टम ऑन चिप, यानी कि जो भी आपका प्रोसेसर है उससे कितना वायरिंग करके जाना पड़ रहा है। और सोडियम में आप देखते होंगे कि बहुत ज़्यादा वायरिंग करना पड़ रहा है, और अगर डबल साइडेड और क्वाड चैनल देना चाहते हो तो बहुत दिक्कत होता है। तो आइडिया वही ट्राई किया गया कि ये समस्या को सॉल्व करनी है, ये ठीक है बस अभी के लिए, मतलब इससे और आगे नहीं जा सकते। D D R two बम बम, D D R three बम बम, D D R four बम बम, डी डी आर फाइव में बोलना सर अब अब बच्चे की जान लोगे क्या? तो वही, ये पहले रिटायर होना शुरू हो गया, तो अब हम लोग को इसके लिए कोई रिप्लेसमेंट चाहिए। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये बीस साल से है, ये स्टैंडर्ड बीस साल से चलाया जा रहा है, तो प्रॉब्लम है। तो बात करते हैं कि क्या किसी और कंपनी ने ट्राई किया कि सोल्डर किए बिना कुछ करें। हाँ, इसमें Mark 1 प्रोडक्ट जो था वो डेल ने स्टार्ट किया था। मैंने इस पर पहले भी वीडियो बना दिया है एक साल पहले लगभग। तो ये उन्होंने नया पाथ ट्राई किया। सब कंपनी घूम फिर के वही आ रही थी भैया सोल्डर ही करो, छोड़ो, जो होगा होगा। आ, लेकिन डेल जो है थोड़ा सा ट्रिक लिया, वो कंप्रेशन अटैचमेंट मॉड्यूल। कंप्रेशन का मतलब ये होता है कि आप लोग देखते हो सीपीयू में बहुत सारे पिन होते हैं, तो कैसे जोड़ते हैं? कंप्रेशन से। सेम लॉजिक वही लगाया कि रैम को भी हम लोग वैसे करते हैं, जो स्लॉट वाला सिस्टम है उसका ही लिमिट है, उसके कारण से आपकी वायरिंग बहुत लंबी हो जा रही है। और ये समझना बहुत जरूरी है, जो भी आप ये ब्लैक चिप देखते हैं उससे जितने वायर्स निकलते हैं, जो एक्चुअल डेटा वायर्स है, वो सब सेम लेंथ का होना चाहिए। यानी कि जो चिप यहाँ है और यहाँ है, दोनों का लेंथ, यानी कि इससे प्रोसेसर तक, इससे प्रोसेसर तक एग्जैक्ट लेंथ होना चाहिए। अगर मान लीजिए वो लेंथ है सेवन सेंटीमीटर का, सबको आपको सेवन सेंटीमीटर करना है, तो बोलेंगे भैया कोई नज़दीक है उसको हम छोटा कर दें ना, सिग्नल आउट ऑफ सिंक चला जाएगा। सबका लेंथ एग्जैक्टली मैच करना चाहिए। तो वो जो स्लॉट वाला डिज़ाइन है शुरू शुरू में उतना दिक्कत नहीं होता था, लेकिन जैसे जैसे स्पीड बढ़ाने गए वो सेंसिटिव और हो गया। अब बोल रहा है सर इसमें और आप हाई तौबा नहीं कर सकते। तो इसीलिए डेल ने एक पूरा नया आर्किटेक्चर डिज़ाइन किया कि सर पीसीबी को पहले फ्लैट करो, उसको ऐसा सिंप्लीफाई करो कि वहाँ पे वायरिंग जो है वो आराम से हो सके। तो कौन सा ऐसा चीज़ है जो उतना हैवी वायरिंग को संभाल सकता है? लैंड ग्रिड। अरे यही सिस्टम पे आपका प्रोसेसर चलता है, प्रोसेसर ज़्यादा तेज कुछ होता नहीं है, तो वो अगर प्रोसेसर को संभालने के लिए है तो वही सिस्टम रैम में लगाओ, वो स्लॉट वाला सिस्टम हटाओ और रैम के लिए बम बम सिस्टम बनाओ। तो ये बनाया गया। ये और इन्होंने पूरा प्रोडक्ट लाइनअप लॉन्च किया, यानी कि ये कुछ लोगों के पास है, ये लैटिट्यूड लाइनअप पे लॉन्च किया, ये फ्लैगशिप प्रोडक्ट है, दाम बहुत है, तो ये गरीब लोगों के लिए नहीं उतारा गया, ये लैटिट्यूड वाले सीरीज़ में, यानी कि जो बिजनेस इंटरप्राइज करते हैं, मतलब कि जहाँ पे आपका बॉस के लिए ऑर्डर किया जाता है कि सर आ, मतलब सारे हमारे टेक्नीशियंस को दस पीस ये चाहिए, उन कैलिबर पे जो लोग चलते हैं, तो ये उन्होंने उतार दिया, ठीक है। अब रहा बात की डेल ऐसा क्या कर सकता है, खुद से कुछ बना के उतार सकता है आराम से, बस दिक्कत ये होगा कि वो डेल के पास ही रह जाएगा, कोई और उसे यूज़ नहीं करेगा। तो डेल शुरू से ही वो चाहते थे कि ये डिज़ाइन, क्योंकि उनके इंजीनियर्स लोग मेहनत किए होंगे, जब लगा कि अरे ये तो एक्चुअली अच्छा ही है, यूजफुल है, क्योंकि डेल के पास दिक्कत आता है, अगर मान लीजिए डेल के पास सप्लायर्स नहीं है तो दाम जो है, दाम के मामले में सप्लायर्स को जो मन होगा वो चार्ज करेगा, तो डेल भी फंस जाता है कि सर हमने बना लिया, अब वो दाम आप बार बार कस्टमर के पास भेजने लगे, कस्टमर बोले ना सर आपका हम डेल का काहे हुल्लू का हम लेनोवो में कूद जाते हैं, आप लटक जाओगे। तो डेल चाहता था कि बहुत सारे और मैन्युफैक्चरर्स भी यूज़ करें, तो वो कैसे होगा, वो होने के लिए और लोगों को यूज़ करना है, स्टैंडर्ड बनाना पड़ेगा। तो स्टैंडर्ड बनाने के लिए एक एजेंसी होती है, हर चीज़ का एजेंसी है, जैसे ब्लूटूथ के लिए ब्लूटूथ का एसोसिएशन है, यूएसबी के लिए यूएसबी एसोसिएशन है, रैम उनको संभालने के लिए जेडेक है, J E D E C, यानी कि joint electronic device engineering council. ये लोग का काम होता है कि रैम आप बोल रहे हो तो कैसे बोल रहे हो रैम, कैसे आपका कुर्सर रैम बना रहा है, कैसे आपका डोमिनेटर रैम बना रहा है, ये सब रैम बन कैसे रहा है, कौन इसका स्पेसिफिकेशन कर रहा है, वो जेडेक का काम होता है। तो डेल गया जेडेक के पास कि सर आप इसे, ये हमने बनाया, हम आपको ये दे रहे हैं, आप इसको एज ए स्टैंडर्ड डेवलप करो ताकि हर कोई इसे यूज़ कर सके, इस पर कोई पेटेंट नहीं रहेगा, कोई हुआ नहीं रहेगा, हर कोई मिल बांट के यूज़ करेंगे। तो मतलब डेल का था कि सर हमने इतना आर एन डी इस पर खर्च कर लिया, हमें लग रहा है बहुत अच्छा है, हम इसे स्टैंडर्ड बनाए, तो ऐसे ही करके होता है। ये समझ लीजिए, जैसे कि आप देखते हो कि ए टी एक्स का फैन स्टैंडर्ड्स हो जाए या कंप्यूटर का जितना स्टैंडर्ड वो इंटेल का बनाया हुआ है, बाकी सब भी यूज़ कर सकते हैं। तो वही समझिए, ये इनके डेल के पास गया और ये समझिए पहली बार हो रहा है कि सोडिम्स को, यानी कि जो पुराना सिस्टम था, कोई 25 साल में उसको अपडेट करने का ट्राई कर रहा है कि ठीक है सर वो हम लोग को यहाँ तक ले आया, 25 साल तक डिज़ाइन चलता रहा। अब आप बोलोगे डी डी आर में मतलब फिजिकल साइज सेम था, इसीलिए बोले 25 साल तक वो डिज़ाइन सेम रखे हैं, वो धीरे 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 करके बस उसमें नॉच चेंज किया जा रहा था कि कोई गलत रैम ना ठूस दे और पिन काउंट चेंज करते जा रहे, लेकिन सारा चीज़ अभी तक चल रहा है। तो हिसाब वही पहले किया गया कि भैया ठीक है हम प्रोडक्ट भी बना दिए और जेडेक को भी सबमिट कर दिए। ये Mark 1 था जिसपे काफ़ी पहले हल्ला हुआ। अब बात करते हैं LPCAMM2, यानी कि low power compression attachment memory module mark two. तो ये समझिए कि जेडेक के पास आया तो जेडेक बस ऐसे नहीं ले लिया कि डेल जो जो लाया है उसको हम कॉपी पेस्ट कर देते हैं। ऐसा कई बार किया भी जाता है, लेकिन कई बार छेड़खानी किया। जैसे ऐसा ही चीज़ समझिए सोनी के साथ हुआ था। सोनी और compact flash association, compact flash association पहले कार्ड बना था जो पेटा हार्ड ड्राइव सब लोग देते थे ना, वैसा आता था कैमरा में लगाने के लिए, वो चलता था काफ़ी साल तक चला। लेकिन फिर उसके बाद जब फ्लैश में चिप हुए, वो उन्होंने जो सेटअप बनाया वो उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। सोनी उसी टाइम एक्सक्यूडी बनाया था वही प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कि एसडी कार्ड में जान नहीं है, आपको कुछ ज़्यादा मतलब ऑलमोस्ट एसएसडी चाहिए, तो वो भी नहीं चला। तो एक्सक्यूडी भी नहीं चला। सी फास्ट का जो फ्लैश बनाया गया था वो भी नहीं चला। तो दोनों आके शादी कर लिया और बनाया गया सी फास्ट एक्सप्रेस, वो अभी चल रहा है। तो ये होता है कि कंपनी कुछ बनाती है और वो मिल बांट के उसे स्टैंडर्ड बनाया जाता है। तो यही, तो ये है standard L P C A M M two. C A M M one जो था वो डेल का अपना है और जो एम एम टू है वो हर कोई यूज़ कर सकता है। तो ये स्टैंडर्डाइजेशन जेडेक का हो गया, ये अब डेल का नहीं कहा जाएगा, ये कहा जाएगा कि जेडेक का है। और अगर आप देखना चाहिए कि इंस्पिरेशन कहाँ से लिया है या कहाँ से डिज़ाइन उठाया गया है तो वो आप कह सकते हो कि वो डेल का है, जेडेक ने कर लिया, यानी कि अब ये रियल हो गया है, कोई भी कंपनी अब इसे छू सकती है, बना सकती है, उसका प्रोडक्शन कर सकती है, कोई टेंशन नहीं लेना है। और इसमें समझिए कि ये D D R five support से ही गाड़ी खुलेगी और जो ये बनाया गया था डेल के तरफ से सी ए एम एम, वो सिर्फ डी डी आर सपोर्ट करता था। C A M M two जो है वो एल पी सपोर्ट करता है। एल पी का क्या मतलब है? लो पावर हो गया। आप समझिए कि रैम जो है वो ऑन स्टेट में ही अपना ये डेटा रख सकता है, लेकिन आप कैसे ये करोगे, क्या बोलते हैं, लो एनर्जी में डालोगे, इसीलिए एल पी रैम अलग होता है। एल पी रैम खासतौर से बनाया जाता है कि जब वो एनर्जी सेविंग स्टेट में है वो डेटा को रखा रहेगा लेकिन एनर्जी नहीं खाएगा। आपका कंप्यूटर का रैम भी ये कर लेता है लेकिन वो बहुत बिजली खाता है। रैम में सारा चीज़ स्टोर कर लेता है, आप स्टैंड बाय में डाल सकते हो, लेकिन बहुत बिजली खाता है। लैपटॉप के लिए वो सही नहीं है। तो लैपटॉप के लिए एलपी करते हैं, इसीलिए आपके मोबाइल में जितने रैम आते हैं उसमें हमेशा एलपी लिखा रहता है। लो पावर का यही खासियत होता है कि वो लिटरली इतना कम बिजली खाएगा जब वो स्टैंड बाय में, यानी कि आप यूज़ नहीं कर रहे हो ना, वो ऑलमोस्ट ऑफ हो जाता है। तो इसीलिए एलपी रैम। तो डेल जो बनाया था वो डीडीआर बनाया था। डीडीआर लैपटॉप्स के लिए ठीक है, तगड़े लैपटॉप के लिए ठीक है, लेकिन आपको बहुत इफिशिएंट चाहिए कि सर हमको एप्पल को भी धो देना है, तो आपको एलपी में आना पड़ेगा। तो जेडेक मतलब सी कैम टू में बोला कि सर हम इसके लिए मेहनत करते हैं, तो आपके पास ऑप्शन आ गया है। और ये समझिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसके अंदर। तो दो टाइप का डिज़ाइन है। पहला डिज़ाइन है आपका ये जो ये समझ लीजिए लैपटॉप्स में लगाने के लिए गया है लो पावर का, ये सब लो पावर का, ये आपका मे बी टैबलेट में, हैंड हेल्ड में, लैपटॉप्स में ये टारगेट किया जा रहा है। अब पीसी में, सर्वर्स में, यहाँ जहाँ बम बम चाहिए वहाँ पे ये डी डी आर यूज़ करेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है। ये बात सही है, एनर्जी ज़्यादा खाता है लेकिन परफॉर्मेंस देता है। तो ये आपके पास दो पाइपलाइन हो गया, एक हाई एफिशिएंसी पाइपलाइन, एक हाई परफॉर्मेंस पाइपलाइन। आप चूज करो आपको अपने प्रोडक्ट में क्या डालना है। फिर उसके बाद हो जाएगा कि हाई परफॉर्मेंस में अगर आप आते हो, यानी कि डी डी आर फाइव में आते हो, तो डी डी आर फाइव में आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। ए है, बी है, सी है, डी है, तो ये सारे ऑप्शंस हैं। और इसका सबसे हाईएस्ट जो मैं देख रहा हूँ स्टैक्ड फॉर कॉन्फ़िगरेशन में आधा टेराबाइट एक, एक प्लेट आधा टेराबाइट का है। और इसमें आगे पे क्या काम किया जाएगा, इसमें ये लोग कोशिश करें कि स्क्रू जो भी लग रहा है उसको हटाया जाएगा। आप कैसे देखोगे कि आपका कौन सा है, अगर स्क्रू का होल्स लाइन में है, आ, मतलब बीच सेंटर से काट रहा है, तो ये बनाया गया है लैपटॉप के लिए, लो पावर का है। और छह ठो अगर होल दिख रहा है तो वो डेस्कटॉप के लिए बनाया गया या हाई पावर लैपटॉप के लिए बनाया गया है। तो यही समझिए, जेटेक मतलब डेल का उठाया लेकिन उसमें थोड़ा तिगड़म किया है, कॉपी पेस्ट नहीं है, मतलब बैकवर्ड्स और फॉरवर्ड्स कंपैटिबल नहीं है। तो डेल भी अच्छा चांसेस है कि ये जैसे जैसे चलने लगा, डेल भी अपना वो पुराना जितने लैटिट्यूड लैपटॉप्स के जो नेक्स्ट जनरेशन बनाएगा उसमें सीधे बोल देगा हम ये LPCAMM2 इस्तेमाल करेंगे। तो ये अब स्टैंडर्ड हो चुका है। आप देख लीजिए सबका अलग अलग साइज़ है, मतलब आपको देखना पड़ेगा कि स्लॉट में उतना जगह है कि नहीं। और मतलब ये फुटप्रिंट जो मतलब एक्चुअल इलेक्ट्रिकल फुटप्रिंट है वो सेम है, बस विथ कितना दे रहे हैं उसको किया गया है। थोड़ा तिगड़म है, कुछ ज़्यादा बह गया भैया, चार वेरिएंट उतार दिए हैं, बट ठीक है। लैपटॉप वाला तो आप तुरंत देख के समझ जाओगे कि बड़ा पावर कम पावर, बड़ा पावर कम पावर, बड़ा पावर कम पावर, लेकिन बाकी सारा चीज़ में तिगड़म है। और रहा बात कि इसका मैन्युफैक्चरिंग उतना डिफरेंट नहीं है, ये मतलब बहुत कोशिश किया कंपनी सब लाखों पीस में बात करती है, तो वहाँ उनको देखना था कि ये बनाना भी आसान हो। तो डेल ये सब का काफ़ी रिसर्च कर चुका था कि कैसे हम इसे ऐसा करें कि थोड़ा सा ही दाम बढ़े और हमारा काम सॉल्व हो जाए, तो ये कर लिए हैं उस चीज़ को। और इसमें इफिशिएंसी बढ़ जाती है। क्यों? अगर आप एक बड़ा स्टिक लगाते हो जो जिसमें वो है, तो पावर मॉड्यूल जो है, यानी कि डी डी आर फाइव में अपना पावर मॉड्यूल होता है, ये जो आप देखते हो ये अपना पावर उसका मॉड्यूल है। आप कोई भी डी डी आर फाइव खुला देखो, उसमें देखो एक अलग से पावर सर्किटरी है, वो बनाया गया था ताकि इफिशिएंसी बढ़े। अब बात है कि चार ठो स्टिक लगाते हैं तो चार पावर मॉड्यूल बनता है, सबकी इनएफिशिएंसी ऐड हो जाती है। वहीं पे एक बड़ा रखते हो तो इफिशिएंसी बेटर आता है, उसमें भी काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है। तो वही बोल रहा कि ऐसा भी नहीं कि सिर्फ हाई परफॉर्मेंस में आपका ये कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हाई परफॉर्मेंस में भी फ़ायदा होगा, लेटेंसी भी कम होगी, सिंक स्पीड भी बढ़ जाएगा और पावर भी थोड़ा कम खाएगा। तो ये हुआ LPCAMM2। अब रहा बात कि ये तो सपना दिखा दिया, किसी ने इंप्लीमेंट किया है? हाँ, तो डेल तो बोले, डेल ने इसका Mark 1 का तो पहले ही प्रोडक्ट उतार चुके थे। अभी के टाइम यानी कि जो मार्क टू है, जो स्टैंडर्ड बन चुका है, Lenovo ThinkPad P one Gen seven इसका पहला प्रोडक्ट है जो मार्केट में अवेलेबल है। यानी कि आपका पॉकेट बहुत भारी है, आप पैसा दे सकते हैं और ये खरीद सकते हैं, ये अभी हो सकता है। और इसके लिए आ, मतलब स्टिक कौन प्रोवाइड कर रहा है? स्टिक और ये क्रूशल प्रोवाइड कर रहा है, माइक्रोन का एक डिवीजन है, और ये आप मार्केट में खरीद सकते हो। अभी की बात करें, आप पैसा बहुत होना चाहिए आपके पास, लेकिन खरीद अभी सकते हो। ये डेल का प्रोप्राइटरी नहीं, ये खुला मार्केट में आ गया है। और कॉम्प्यूटेक्स जो हुआ, मतलब समझिए सी ई एस जैसा ही होता है कंप्यूटर्स के लिए, कॉम्प्यूटेक्स 2024 जो हुआ, वहाँ पे कुछ कंपनीज दिखा रही है, मतलब स्टिक्स भी दिखा रहे हैं, और बहुत सारी कंपनी ये दिखा रही है मदरबोर्ड में, जहाँ पे उन्होंने सिंपल सिंपल लॉन्ग स्टिक्स को हटा के ये लगा दिया है। तो वही समझिए वर्किंग प्रोटोटाइप्स भी दिखाया गया है और कॉन्सेप्ट्स पे भी काम चल रहा है कि बहुत क्लीन, बहुत स्लीक लुकिंग सिस्टम के बारे में काम चल रहा है। अब रहा बात कि क्या ये डी डी आर फाइव में हो जाएगा, पहले बात डी डी आर फाइव आप सभी लोगों के पास होगा, मेरे पास भी है। बाय द वे मेरा डी डी आर फाइव ख़राब हो गया, हम आर एम ए कर रहे हैं, बीस हज़ार रुपया देना पड़ रहा है आर एम ए के लिए। सिक्योरिटी है, क्योंकि वो बोले कि सर पूरा किट दो, हम आर एम ए कर देंगे। बोले किट दे देंगे मेरा कंप्यूटर बंद हो जाएगा, एक महीने के लिए, एक दो हफ्ता के लिए कंप्यूटर बंद रहेगा तो काम नहीं चलेगा ना, डालो सिक्योरिटी। तो ये डी डी आर फाइव तो आ चुका है मार्केट में, तो क्या डी डी आर फाइव में ये सब आएगा? आएगा, मैं आराम से एक्सपेक्ट करता हूँ, क्योंकि डी डी आर बहुत धीरे धीरे बदलता है, दस साल तक रहता है रैम वेरिएंट। तो अभी डी डी आर फाइव का मिड लाइफ भी शुरू नहीं हुआ है, समझ लीजिए ऑलमोस्ट अर्ली स्टेज में है। तो अभी इसमें थोड़ा होगा, कुछ लोगों के पास ये वाला आएगा, कुछ लोगों के पास नहीं, पुराना वाला ही रहेगा, पुराना वाला मतलब ये सिस्टम ही रहेगा।
तो मैं डी डी आर फाइव में उतना नहीं देख रहा कि डी डी आर फाइव चेंज कर रहा है, लेकिन डी डी आर सिक्स में वहाँ पे चेक किया जाएगा। मान लीजिए डी डी आर फाइव का एंड होते होते सब लोग इस पर टूट जाते हैं तो डी डी आर सिक्स में ये आना बंद हो जाएगा। तो ये आ, बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हो रहा है, मतलब एक ग्राउंड ब्रेकिंग चेंज हो रहा है। और सर्वर में मैं श्योर नहीं हूँ कि ये कूदेंगे कि नहीं, क्योंकि ठीक है आपने बहुत सारे चीज़ इंप्रूव कर दिए बल्ले बल्ले, लेकिन स्टैकिंग नहीं कर पाएंगे। मतलब कि ये स्टिक्स लगाने में फ़ायदा ये होता है कि आप खूब सारा लगा सकते हैं सर्वर में, कई कई टेराबाइट का था। आप बोलते हो सर हमारा एक प्लेट है जो आपका आधा टेराबाइट तक जाता है, बल्ले बल्ले सर मुझे चार टेराबाइट चाहिए, तब आप स्टैक कैसे करोगे? मतलब उसके हिसाब से डिज़ाइन नहीं किया गया। लैपटॉप के लिए डिज़ाइन किया गया तो दिख रहा है कि वो लैपटॉप के लिए, डेस्कटॉप में भी आप ठूंस दो उसको, लेकिन सर्वर में मुझे नहीं दिख रहा है कि उसका कोई फ़ायदा होगा, क्योंकि उसको स्टैक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो वो एक थोड़ा सा आ, मुझे सर्वर वाले मार्केट में इनका ज़्यादा नहीं दिख रहा है। कंप्यूटर्स में दिख रहा है, टीवी में दिख रहा है, टीवी में भी स्मार्ट कंप्यूटर उसमें दिख रहा है, हैंडहेल्ड में दिख रहा है, बहुत सारे जगह पे दिख रहा है, लेकिन सर्वर पे मुझे छोड़ के बाकी सर्वर पे नहीं मुझे स्कोप लग रहा है। बट हो सकता है डी डी आर सिक्स में भी करना ही पड़ जाए, बट वो देखते हैं आने वाले टाइम में। तो अब बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो ये समझिए बहुत अच्छी बात है कि पहली बार मैं कहीं देख रहा हूँ रिसेंट टाइम में कि कंपनी ने एक बुरा रास्ता को छोड़ के एक अच्छा रास्ता अपनाया, जिससे आपका भी भला हो हमारा भी भला हो, मिल बांट के खा रहे हैं। एप्पल जैसा नहीं कि अरे हम ही खा लेते हैं ना, अरे भैया हम तुम्ही को खा लेते, काहे टेंशन ले रहे हो, वो नहीं कर रही। बहुत अच्छी बात है कि रिपेयरेबल लॉन्ग लास्टिंग इक्विपमेंट हम लोग को चाहिए, क्योंकि आजकल कंप्यूटर बहुत रोबस्ट है। जैसे अभी मेरा डेस्कटॉप लटका था, ठीक है, मैंने एक स्टिक हटाया जो डिफेक्टिव हो गया था, कंप्यूटर चल रहा है, ये पूरा वीडियो बन रहा है, रेंडर हो रहा है, आपके पास पहुंच रहा है, मैं बदल दूंगा। और अगर कल लगने लगा, क्योंकि आजकल क्रोम माई गॉड कितना रैम खाता है, ये थर्टी टू में लिया, मैं एक और किट खरीद सकता हूँ कि भैया सिक्सटी फोर कर देते हैं, या कुछ साल और रुक जाए उसका डायरेक्ट उसको टू फिफ्टी सिक्स तक कर दें, डायरेक्ट मतलब चारों वही मदरबोर्ड वही प्रोसेसर और यूजफुल लाइफ दे पाएगा हमको। तो ये अच्छी बात है, इससे ई वेस्ट कम बनता है। बोलेंगे नया रैम तो आपने खरीदा, बात है पूरा नया रैम खरीदें या पूरा नया कंप्यूटर, समझ रहे हैं? मतलब ये सौ ग्राम ई वेस्ट बनना वर्सेस एक किलोग्राम ई वेस्ट बनना, मैं सौ ग्राम चुनूंगा ना। आपकी बॉडी का हर सेल इसीलिए बदलता रहता है, इसीलिए नहीं कि आप बचपन से पैदा हुए हो सौ साल तक वही हो, हर चीज़ बदल रहा है। लेकिन बात वही समझ, जब जिसका डैमेज हो रहा है सिर्फ उसी को बदलो, तो ये ज़रूरी है। जैसे कि मैं आराम से देख सकता हूँ कि फ्रेमवर्क कंपनी जो लैपटॉप बना रही है वो आने वाले टाइम में डी डी आर सिक्स के टाइम में उस पर कूद जाएगी। और यहाँ पे क्या हुआ था, लिमिट आ गया कि सर हमने बीस साल से यही मॉडल इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका क्या करें, उसको लोग उस पर काम किए, वर्क को सॉल्व किया गया और सस्ता ऑप्शन नहीं खोजे। ये मैं दिल से खुश हूँ कि एप्पल वाला नहीं कि डेढ़ लाख का लैपटॉप में आठ जी बी रैम देते हैं और जैसे ही लोग को लग रहा है अच्छा यार रैम का क्या करें, रैम बढ़ाने का दाम देखिए, आय हाय हाय क्या हार्ट अटैक आएगा, दिल खुश हो जाएगा। मतलब कि रैम देखिए आप कि सबसे सस्ता लैपटॉप जो है इनका, जो एट जी बी में बेच दे रहे हैं, एट जी बी में बेच ही क्यों रहे हैं मुझे समझ में आया, सिक्सटीन तो दो यार कम से कम। ओ it's like sixteen of like you know desktop is like नहीं है सर, आप सिर्फ चूना लगा रहे हो। खैर वो एप्पल आप खा रहे हो तो आप एप्पल का ही कीमत भरो।
तो ये बहुत अच्छा लगा। इसमें बहुत सारी कंपनी का नाम लेना पड़ेगा। डेल ने गाड़ी खोला, जेडेक ने उसमें मेहनत किया, माइक्रॉन ने उसका चिप्स निकाल दिया और लिनोवो प्रोडक्ट उतार दिया और बहुत सारे और है, सैमसंग का भी आ गया है। तो ये समझ वही क्रूशल जो बोल रहे हैं ये माइक्रॉन का है, सैमसंग भी अपना बना चुका है और बहुत सारे और लोग कर रहे हैं। मतलब सब लोग मिल बांट के एक अच्छा सोल्यूशन खोज रहे हैं। इससे मेरा दिल काफ़ी खुश हुआ। मैं बहुत डिप्रेसिंग स्टोरी सब देख रहा था, तो अच्छा कि भैया ये पुराना डिज़ाइन है, हमने इसे 20 साल तक चलाया, बम बम है, लेकिन अब कुछ बदलते हैं, सोल्डर करने की जगह कुछ और करते हैं ताकि कुछ लोगों का भला हो, हो गया। मैं बहुत खुश हूँ इस बात से। और ये हैंड हेल्ड जिसमें हल्ला कर रहे हैं कि ये है, इसमें यही वाला लगा हुआ है। मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि किसी ने खोल के नहीं दिखाया है, श्योर नहीं हूँ, बट हो सकता है कि इसके अंदर हो। और ये भी होगा तो बहुत बड़ी बात है कि मान लीजिए अभी के टाइम में जितना आप देख रहे हो, जैसे स्टीम देखो, रॉग एलाई देखो, सब में क्या है, सोल्डर्ड है, आप नहीं बदल सकते। लेकिन ये रहेगा आप आठ जी बी वाला खरीद लो, बाद में बढ़ा दो, सोलह जी बी कर दो। तो ये बहुत अच्छा प्रोग्रेशन हुआ, मतलब एक छोटा सा ही चीज़ है लेकिन असर अच्छा आएगा आपके लिए भी, हमारे लिए भी। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन नया रैम स्टैंडर्ड के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँ सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।